salman khurshid कानून मंत्री रहे हैं देश के, और इस तरीके के वक्तव्य उनकी तरफ से देना कि भारत का अब अगला नंबर है, जो Bangladesh में हुआ वही सब भारत में भी होगा। या
कहीं ना कहीं इससे दर्शाती है congress की एक तुष्टिकरण की राजनीति की जो मानसिकता है वो आज भी जगजाहिर है और इनके इस बयान से ये चीज़ पे एक और ठप्पा लग गया है। आप अगर Bangladesh की स्थिति को भारत की स्थिति के साथ पैरेलल ड्रॉ कर रहे हो तो ये बहुत बड़ी भूल है, क्योंकि भारत में जिस तरह की स्थिति है वहाँ पे हम लोग बहुत खुश हैं। ये जो मानसिकता है, क्या हम इस मानसिकता को एंडोर्स कर रहे हैं? तो कल को आप तल-, तालिबान को भी कहेंगे कि वो भी सटीक थे, कल को आप आईएसआईएस को भी, अ, कहीं ना कहीं सटीक कहेंगे। तो ये हमारा समाज जो है वोट बैंक की तुष्टिकरण की राजनीति के लिए किस और अग्रसर हो रही है, कुंठित मानसिकता उनकी प्र-, प्रदर्शन कर रहे हैं वो। 370 जो एक काला चीज़, मतलब काला एक धब्बा था हमारे भारत के संविधान का, उसको भी एब्रोगेट किया गया था। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए जब congress इसका ब्लैक डे सेलिब्रेट कर सकती है 5 अगस्त को, तो we don't expect anything good from them, क्योंकि उनके लिए 370 का हटना उनकी रोजी रोटी के हटने के जैसा एकदम सेम रहा।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया, आपका स्वागत है Pyara Hindustan पर। Bangladesh में पिछले कुछ महीनों से चल रहे अनरेस्ट के बाद अब जिस हिसाब से वहां पर क्राइसिस चल रहे हैं, और वो क्राइसिस के बाद जो वहां पर पॉलिटिकल चेंज हुआ है, पीएम ने रिजाइन दिया, भारत आना पड़ा इवैक्यूएट होकर के, लेकिन कहीं ना कहीं इस Bangladesh की घटना के बाद भारत के अंदर बैठे हुए कुछ ऐसे लोग, उनकी सच्चाई क्या है भारत की सरकार के प्रति, भारतीय प्रधानमंत्री के प्रति, वो जगजाहिर हो चुकी है। जी हाँ, आपको बता दें कि congress के नेता एक एक करके इस तरीके के बयान दे रहे हैं जिससे समझ में आ चुका है कि वो चाहते हैं भारत के अंदर भी Bangladesh जैसे हालात हों, भारत के अंदर भी इस तरीके से जो है अफरा तफरी का माहौल मचे, इस तरीके से जो है, अ, यहाँ पर भी बवाल मचे। खुद salman khurshid जो कि पूर्व में कानून मंत्री रह चुके हैं, वो कह रहे हैं कि भारत में भी यही सब होगा। Sajjan Verma, senior Congress leader, Madhya Pradesh belt से आते हैं, उन्होंने तो सीधे कह दिया कि यहाँ पर जनता जो है वो हिलोरे खा रही है सड़क पर और यहाँ पर भी वो पीएम आवास में घुस करके यही सब करेगी। अंकिता विश्वास हमारे साथ मौजूद हैं, स्टूडेंट एक्टिविस्ट हैं और, अ, west bengal के बैकग्राउंड से आती हैं और खुद जो है लॉ की स्टूडेंट है। अ, सबसे पहले मैं सवाल, क्योंकि आप लॉ का आपका बैकग्राउंड है और salman khurshid कानून मंत्री रहे हैं देश के, और इस तरीके के वक्तव्य उनकी तरफ से देना कि भारत का अब अगला नंबर है, जो Bangladesh में हुआ वही सब भारत में भी होगा, यानी वो चाहते हैं भारत में भी इसी तरीके से अनरेस्ट हो, जेनोसाइड हो, क्या कहेंगे उनकी सोच पर?
कहीं ना कहीं इससे दर्शाती है congress की एक तुष्टिकरण की राजनीति की जो मानसिकता है वो आज भी जगजाहिर है और इनके इस बयान से ये चीज़ पे एक और ठप्पा लग गया है। कहीं ना कहीं बीइंग अ, मतलब वो कानून मंत्री रहे हैं और ऐसा स्टेटमेंट दिखाता है कि भारत के लोकतांत्रिक जो ढांचा है उसके प्रति उनके मन में ज़रा भी सम्मान नहीं है। अगर उसकी Bangladesh की स्थिति की बात करें तो हमें आपको शायद याद होगा जब हैप्पीनेस इंडेक्स आया था तो उसमें Bangladesh का जो नंबर है वो भारत से ऊंचा था, तो जिसके कारण यही तमाम लोग बहुत सेलिब्रेट किए थे। आज वहाँ पे एक नरसंहार का प्रक्रिया जो शुरू हुआ है वहाँ के माइनॉरिटीज़ के ऊपर, इन सब चीज़ों को ये लोग वाइट वॉश कर रहे हैं और कहीं ना कहीं जिस तरह उन्होंने अपने फादर ऑफ द नेशन के जो मूर्ति है उन पे उन्होंने जूतों की माला पहनाई, उनको वो तोड़े हैं, तो इन सब चीज़ों को अगर आप अप्लॉज कर रहे हो तो अपलॉड कर रहे हो तो कहीं ना कहीं ये दिख रहा है कि आपके मन में भारत के एक संवैधानिक ढांचा के प्रति आपका ज़रा भी सम्मान नहीं है। तो वी आर वेरी अशेम्ड कि this person was a law minister of this country.
उसके अलावा अगर बात की जाए, सज्जन वर्मा बहुत पुराने कांग्रेस लीडर है, कई बार विधायक रह चुके हैं, वो तो एक जनसभा के अंदर कह रहे हैं कि देखिए जो Bangladesh में हुआ, हम दो दिन से उस घटनाक्रम को देख रहे हैं, यहाँ भी जनता वही हिलोरे खा रही है और एक दिन यहाँ की जनता भी जो पीएम आवास है वहाँ पर घुस करके यही सब काम करेगी।
आप अगर Bangladesh की स्थिति को भारत की स्थिति के साथ पैरेलल ड्रॉ कर रहे हो तो ये बहुत बड़ी भूल है, क्योंकि भारत में जिस तरह की स्थिति है वहाँ पे हम लोग बहुत खुश हैं। कहीं ना कहीं आप अगर वो महंगाई की बात करेंगे, छोटे-मोटे मुद्दे लाएंगे, तो ये तमाम मुद्दे यूएस में भी है, रशिया में भी है, हर एक बड़े राज्य का मुद्दा है। जब एक यूनिटी इन डाइवर्सिटी की हम बात करते हैं तो मुद्दे तो आएंगे ही, और कहीं ना कहीं इन मुद्दों के साथ अगर हमारा भारत इस तरह से प्रगति की ओर अग्रसर हो रहा है तो हमारे लिए गर्व की बात है। Rather than applauding this thing, we are you know this people, this type of people, they are you know trying to demean the image of India in the global perspective. और Bangladesh में वहाँ पे एक रिजर्वेशन को लेके इनका मुद्दा शुरू हुआ था, एंटी डिस्क्रिमिनेशन जो स्टूडेंट मूवमेंट है इनका, पर धीरे धीरे उसको इस्लाम, इस्लामी जमात, बीएनपी, Bangladesh नेशनलिस्ट पार्टी, इन लोगों ने हाईजैक करते हुए वहाँ के जो माइनॉरिटीज़ हैं उन पर अत्याचार किया। और मैं let me remind you, not just minorities, anything un Islamic they attacked, including a mazar was also broken in Bangladesh because उनके अनुसार मज़ार जो है वो इस्लामिक तौर तरीके के अंतर्गत नहीं आता। तो ये जो मानसिकता है, क्या हम इस मानसिकता को इंडोर्स कर रहे हैं? तो कल को आप तालिबान को भी कहेंगे कि वो भी सटीक थे, कल को आप आईएसआईएस को भी आ, कहीं ना कहीं सटीक कहेंगे। तो ये हमारा समाज जो है वोट बैंक की तुष्टिकरण की राजनीति के लिए किस ओर अग्रसर हो रही है, कुंठित मानसिकता उनकी प्रदर्शन कर रहे हैं वो।
एक तरफ कुछ इनके नेता हैं वो कहते हैं कि हम तो सरकार के साथ में, लेकिन दूसरी तरफ एक बड़ा इनका जो पूरा तबका है वो लगातार ऐसी स्टेटमेंट दे रहा है। महबूबा मुफ्ती की लड़की की आप स्टेटमेंट देख लीजिए, वो तो कह रहे हैं कि यहाँ पर भी लोक कल्याण मार्ग में ऐसे ही स्विमिंग पूल होगा तो मेरे फ्रेंड को जो है इसकी ज़रूरत है। तो क्या कहेंगे कि इस Bangladesh क्राइसिस से क्या भारत में बैठे हुए कुछ ऐसे जो लोग हैं जो इस तरीके की सोच रखते हैं, विनाशकारी सोच, क्या उनका सच जनता के सामने आ चुका है?
देखिए, 5 अगस्त को ये घटनाक्रम घटी है और 5 अगस्त को सभी दुनिया जहान के जितने भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन उसको ब्लैक डे मनाते हैं, क्योंकि राम मंदिर का उस दिन आ, हमारा जो है राम मंदिर उस दिन उस, उसको स्वीकृति मिली थी। 370 जो एक काला चीज़, मतलब काला एक धब्बा था हमारे भारत के संविधान का, उसको भी एब्रोगेट किया गया था। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जब कांग्रेस इसका ब्लैक डे सेलिब्रेट कर सकती है फाइव अगस्त को, तो we don't expect anything good from them. और coming to the point of daughter of Mehbooba Mufti, तो कश्मीर के जो टिपिकल हुर्रियत के समर्थक थे, सेपरेटिस्ट मूवमेंट के समर्थक थे, वो तमाम लोग इस चीज़ को जाहिर है एंडोर्स करेंगे ही, क्योंकि उनके लिए 370 का हटना उनकी रोज़ी रोटी के हटने के जैसा एकदम सेम रहा। और हमने देखा इस बार चुनाव में महबूबा मुफ्ती ऑल्सो गॉट डिफीटेड। तो इन सब की अस्तित्व अभी खतरे में है, तो कुछ ना कुछ करके मीडिया अटेंशन इनको चाहिए, तो यही एक जरिया था। वैसे भी ये लोग हमेशा अलगाववाद की सोच रखते थे। जब भारत में सीए के लिए आंदोलन चल रहा था कि दे आर अगेंस्ट सीए, उन सब चीज़ों को उन बाहरी ताकतों का इन्हीं लोगों ने समर्थन किया था। एंड इन्हीं लोगों में से एक लोग थे जिन्होंने delhi के सड़कों पे खड़े होकर कहा कि आसाम जो है उसको भी भारत का, भारत के, भारत से अलग करके किचन को भारत से अलग किया जाएगा। तो ये सब अलगाववाद की सोच रखने वाले लोग हैं, इनका, इनकी बातों पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए, बल्कि मैं तो कहूँ इन पे कार्रवाई होनी चाहिए।
एक्शन होना चाहिए। और इसी बीच पिछले कुछ समय से अगर हम देखें, भारत की अगर बात करें तो अगर हम अपनी नेबरहुड कंट्रीज़ में देखते हैं, अफगानिस्तान में पिछले दो साल के अंदर क्राइसिस हुआ है, श्रीलंका के अंदर क्राइसिस हुआ, Bangladesh में भी, इंग्लैंड में भी क्राइसिस जो है वो सिविल वॉर की स्थिति उत्पन्न हो गई है। लेकिन इस समय में 140 करोड़ की जनसंख्या को संभालना, अब लोगों ने ये चीज़ कहना शुरू कर दिया है कि नहीं, अब हमें दिख रहा है कि वो पीएम Modi की लीडरशिप है जिस वजह से इस देश में ऐसी कोई स्थिति उत्पन्न नहीं हो रही।
हाँ, बिल्कुल सही कहना है कि हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी का देन है कि आज हम लोग इतने पीसफुल एनवायरनमेंट में हम ये विषय आपके समक्ष रख सकते हैं, आप हमसे ये विषय पूछ सकते हैं, आपस में वार्तालाप कर सकते हैं। जो चीज़ें इन तमाम राज्यों का जिनका आपने जिक्र किया उनमें ये चीज़ें अभी बंद है। आ, ये जो लोग हैं जो आज Bangladesh की स्थिति को एंडोर्स कर रहे हैं, देख तालिबान की भी स्थिति को फिर इनको एंडोर्स करना चाहिए, जिस तरह से तालिबान ने टेक ओवर किया था अफगानिस्तान को। और कहीं ना कहीं ये जो है that is the true definition of autocracy जो इन राज्यों में हो रहा है। And we are very blessed to be a part of Bharat. और कहीं ना कहीं हमारे उस being a person from West Bengal, मतलब दिल से मैं तहे दिल से ब्लेस फील करती हूँ और कहीं ना कहीं धन्यवाद करती हूँ श्यामा प्रसाद मुखर्जी का, जिनके बदौलत आज west bengal जो है वो भारत का ही हिस्सा है।
भारत का हिस्सा है। और एक समय ऐसा भी था कि कोलकाता की अगर बात करें तो delhi तो बाद में कैपिटल बना, कोलकाता तो भारत की राजधानी हुआ करता था। और कुछ अभी वीडियोस वो भी वायरल हो रहे हैं जो आपने हैप्पीनेस इंडेक्स की बात की, कुछ अपने आप को जो मानते हैं सो कॉल्ड इन्फ्लुएंसर या फिर कहते हैं कि हम पूरा तख्ता पलट कर देंगे, वो Bangladesh का बहुत महिमा मंडन करके बताते थे कि Bangladesh हमसे इतनी आगे जा रहा है, वहाँ पर लोग इतने खुश हैं, Bangladesh आज बिजनेस में इतना आगे पहुँच गया। लेकिन आज वो इस मुद्दे पर बिल्कुल चुप्पी साधे हुए हैं, आज उनकी कोई प्रतिक्रिया इस पर नहीं है।
आ, ये जो तमाम लोग कहते थे कि Bangladesh का व्यापार, व्यापारी क्षेत्र में बहुत आगे बढ़ना हो रहा है, ये सब कहीं ना कहीं भारत का बहुत बड़ा देन है इसमें, चाहे रॉ मटेरियल्स के क्षेत्र में हो, Bharat has always been a very good friend of Bangladesh. जब तक Sheikh Hasina जी पावर में थी, it very cordial relations we had maintain. पर आज के परिप्रेक्ष्य में अगर हम कहें तो let us keep our eyes very, you know, we should you know concentrate on what happens next. कल क्या होता है एक साल में देखा जाएगा कि Bangladesh कैसे राज्य की तरफ बढ़ रहा है और कहीं ना कहीं इंटरिम गवर्नमेंट के बाद कौन सा सरकार बनता है, वहाँ पे कौन वहाँ के नेता बनते हैं, किस तरह के रिलेशंस वो अपने फ्रेंड्स के साथ डेवलप करते हैं। India being is one of the closest tie, उन सब चीज़ों पर अब उनकी इकोनॉमी निर्भर करेंगी।
बिल्कुल।
तो ये आपने सुना हमारे साथ अंकिता विश्वास को, जो तमाम चीज़ें चल रही है Bangladesh में हुए क्राइसिस के बाद भारत में बैठे कुछ विनाशकारी सोच के लोग और ऐसे लोग जो किसी छोटे मोटे कोई कार्यकर्ता नहीं बल्कि देश की सरकारों में अहम पद लिए हुए जो लोग रह चुके हैं, उनकी सोच को उजागर किया गया है और इस पर पूरी चर्चा हमारे साथ अंकिता विश्वास ने रखी है। अब आपकी इस पूरी चर्चा से जो राय हो आप ज़रूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और बने रहें Pyara Hindustan के साथ।